दोस्तों, शुक्रवार का दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी की आराधना के लिए विशेष होता है। मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा करने से जीवन में धन धान्य की कोई भी कमी नहीं रहती है। इसीलिए इस दिन कुछ विशेष उपायों को करके माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है। दोस्तों, यदि आप धन की कमी की वजह से परेशान हैं या आपके पास धन तो आता है लेकिन वे टिकता नहीं है तो आप शुक्रवार को ये उपाय ज़रूर करें। इस उपाय को करके आपके घर में धन संपदा की कभी भी कमी नहीं रहेगी। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं शुक्रवार के दिन किया जाने वाला एक अचूक उपाय, जिससे आप माता लक्ष्मी को शीघ्र प्रसन्न करके अपनी धन से जुड़ी सभी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये उपाय आपको शुक्रवार की शाम को करना है और इस उपाय के लिए आपको थोड़ा सा कच्चा दूध और दूर्वा घास की ज़रूरत होगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले अपने घर के मंदिर और स्वयं को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। अब आप भगवान विष्णु जी की मूर्ति या फोटो के सामने एक कटोरी में थोड़ा सा दूध और गंगा जल मिलाकर रखें। अब आप भगवान विष्णु जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। आप भगवान विष्णु जी को पीले चंदन का तिलक लगाएं, साथ ही पीले फूल अर्पित करें और एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। अब आप दूर्वा की सहायता से माता लक्ष्मी जी के मंत्र ओम महालक्ष्मी नमः का 108 बार जाप करते हुए दूध और जल के छींटे भगवान विष्णु जी के चरणों में डालें। दोस्तों, इस उपाय को करने से आपके घर में माता लक्ष्मी का सदैव वास बना रहेगा और आपके घर में धन संपदा सदैव के लिए बनी रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।